नमस्कार। आगे बढ़ना है ना तो ये छोटी छोटी सरल गलतियां मत करना। दिखने में तो ये बिल्कुल सरल लगती है, आप देखते हो अरे यार ये ये कोई इतनी बड़ी गलती नहीं यार, ये तो नॉर्मल है। लेकिन जब आप रेगुलर उनको धीरे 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 करते जाते हो ना, तो वह एक दिन बिग बन जाती है और वही बिग मिस्टेक आपको ट्रबल पहुंचाती है और आपके आपकी लाइफ के लिए नुकसान पहुंचाती है। ये छह छोटी छोटी गलतियां आपको दिखने में बिल्कुल छोटी लगती है, लेकिन ये बहुत बड़ी होती है आपके चरित्र के लिए, आपकी पर्सनालिटी के लिए और आपके व्यक्तित्व के लिए बहुत बड़ी होती है। ये बहुत सरल गलतियां होती है, छोटी होती है, लेकिन आप इनको भूलने की मिस्टेक मत करना, आप इससे सावधान रहना। नंबर वन, आलस, मूड। अपने मूड के अनुसार कभी काम मत करना। आपका शरीर तो क्या चाहता है? आलस्य चाहता है, आराम चाहता है। अरे यार आज तो रेस्ट कर लेते हैं यार, आज तो आनंद कर लेते हैं, आज मूड नहीं है काम करने का यार, कल करेंगे यार। अगर आप अपने मूड के अनुसार चलोगे ना तो आपका काम कोई भी सक्सेस नहीं होगा। आप देखोगे यार मूड नहीं है यार, कल कर लेंगे यार, मूड होगा तभी तो काम करते हैं, बाकी काम होता है क्या। ये आपको छोटी गलती लगती है, लेकिन ये छोटी गलती नहीं है, ये आलस्य छोटी गलती नहीं है। यही आलस्य आपका टाइम वेस्ट करता है, छोटा छोटा टाइम वेस्ट करता है, आपको पता ही नहीं है दिन भर में दो तीन घंटे आप ऐसे ही वेस्ट कर देते हो। अगर दो तीन घंटे वो आप प्रोडक्टिविटी में लगाओगे तो कितना काम आएगा। लेकिन आप तो नॉर्मली ऐसे ही छोटी गलती दिखती है, आलस्य है यार कोई बात नहीं, आ जाता है, और फिर टाइम वेस्ट करते हो। ये छोटी सी गलती आपको बहुत बड़ी भारी पड़ सकती है। सेकंड, झूठ बोलना, छोटे छोटे झूठ बोलना, घर पर मम्मी पापा से झूठ बोलना, पत्नी से झूठ बोलना, बच्चों से झूठ बोलना, बिजनेस में झूठ बोलना, समाज में झूठ बोलना। आप देखोगे यार अरे यार छोटा सा झूठ, इससे क्या हो रहा है यार, हालांकि वो छोटा होता है, लेकिन वह धीरे धीरे आपका फेथ लोगों में कम करता है। लोग आपके ऊपर विश्वास कम करने लग जाते हैं, यहां तक कि आपके माँ बाप भी आपके ऊपर कम विश्वास करते हैं, आपकी पत्नी कम विश्वास करने लग जाती है, आपके बच्चे कम विश्वास करने लग जाते हैं। तो छोटे छोटे झूठ होते हैं, लेकिन ऐसे छोटे छोटे झूठ भी मत बोला करो, ट्रुथ बोला करो। कड़वा होता है कोई बात नहीं, लेकिन ट्रुथ बोला करो, आपका फेथ बढ़ता जाएगा। थर्ड, निंदा किसी की मत करना, आलोचना। पांच दोस्त बैठे हो और किसी छठे आदमी की आप आलोचना कर रहे हो बैठ के, अरे कुछ नहीं यार, छोटी मोटी आलोचना तो होती है। ध्यान रखना, आपके द्वारा वही बोले गए शब्द जब उस सामने वाले व्यक्ति के पास पहुंचते हैं तो वो आपके लिए क्या सोचता है, उसके लिए आपके मन में इज्जत कम हो जाती है। वो आपकी इज्जत कभी नहीं करेगा। सामने भले ही आपको हेलो हाय नमस्कार कर देगा, लेकिन उसके मन में आपके प्रति इज्जत नहीं रहेगी। आप सोचोगे यार उसके पास कैसे बात जाएगी, उसके पास तो बात जा ही नहीं सकती। लेकिन क्या पता आप जिसके साथ बैठ के आलोचना कर रहे हो वही व्यक्ति वहां जाकर आपकी बात उसको बता दे।
तो कभी भी किसी की कंडीशन में किसी की आलोचना मत करना, निंदा मत करना। आपको लगता है कि यार ये छोटी सी बात है, लेकिन ये छोटी सी बात आपके व्यक्तित्व के लिए बहुत बड़ा भारी पड़ सकती है। फोर्थ, गाली गलौज मत करना अपने शब्दों में। कभी कभी क्या होता है, लोग छोटी मोटी गालियाँ निकाल देते हैं, ये वो वो वो, मैं भी कहना नहीं चाहता हूँ, बहुत सारी गालियाँ अपने मुंह से रखते हैं लोग, कहते हैं, कुछ नहीं यार ये तो नॉर्मल चलता है। नॉर्मल नहीं चलता है, ये आपके लिए छोटी बात होगी लेकिन सामने वाले व्यक्ति के लिए बहुत बड़ी बात होती है। अपने मुंह से कभी गाली गलौज मत निकालना। अगर गाली गलौज निकाला ना तो आपके लिए, आपके व्यक्तित्व के लिए बहुत बड़ा भारी पड़ सकता है। फिफ्थ, चापलूसी कभी किसी की मत करना। ऑफिस में चापलूसी करते हो, घर में किसी रिश्तेदार की चापलूसी करते हो, समाज में किसी की चापलूसी करते हो, दोस्तों के साथ बैठे हो तो किसी दोस्त की चापलूसी कर रहे हो। अगर आप किसी से चिकनी चुपड़ी बातें करते हो, चापलूसी करते हो तो सामने वाला समझ जाता है यार ये मेरे से कुछ काम निकलाना चाह रहा है, ये बहुत स्वार्थ। जो इंसान चापलूसी करता है ना तो उसकी वैल्यू क्या होती है, लोग क्या समझते, कुछ नहीं यार स्वार्थी यार, चापलूसी करके और अपना काम निकला देता है, स्वार्थी व्यक्ति। आप चापलूसी करोगे आपके लिए छोटी बात है, लेकिन आलोचना किसकी होगी, आपकी होगी। लोग आपको क्या समझेंगे, स्वार्थी समझेंगे, कुछ नहीं यार वो तो स्वार्थी व्यक्ति। तो चापलूसी कभी किसी की मत करना। सिक्स एंड लास्ट, तू तड़ाक से किसी से बात मत करना। अब आप ये देखते हो यार ऐसे क्या यार, कोई भी व्यक्ति मिला तू कहाँ जा रहा है यार, क्या है, तुम किधर जा रहे हो, ये तो नॉर्मल बात है। नॉर्मल बात नहीं है। तू और तुम की जगह आप, आप भी तो बोल सकते हो। तू और आप दिखने में बहुत छोटा से वर्ड है, लेकिन इनमें बहुत बड़ा अंतर है। जब आप किसी को तू बोलोगे तो देखना कि सामने वाला कैसा रिएक्शन करेगा, और जब आप किसी को आप बोलोगे ना तो सामने वाला कैसा रिएक्शन करेगा। रात दिन का अंतर है। आप किसी को आप बोलोगे ना तो उसके मन में रेस्पेक्ट पैदा होगी आपके प्रति, इज्जत पैदा हो-, होगी आपके प्रति। और तू तड़ाक से बात करोगे ना तो वह आपकी इज्जत कभी नहीं करेगा। वह भी हो सकता है कि आपको तू तड़ाक से बात करे, तो ध्यान रखना, ये छोटी सी बात है लेकिन इसको आप ध्यान रखना, ये आपके लिए बहुत भारी पड़ सकती है। तू तड़ाक नहीं, आप कहकर बात करें। तो ये कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको सरल लग सकती है, छोटी-छोटी गलतियां लग सकती है, लेकिन आपकी पर्सनालिटी के लिए बहुत बड़ी गलतियां हैं, आपको बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा सकती है। इसलिए इन गलतियों को कभी मत दोहराना।